हेलो दोस्तों, welcome back to Anuj study group. दोस्तों आज भी बात करने वाले वो है the Hindu daily analysis. इसमें हम बात करते हैं बेसिकली इसमें क्या होता है कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं उन्हें हम कवर करते हैं। एंड इसमें जो फर्स्ट टू आर्टिकल्स ज़्यादा जो सीवेंट्स के जो हमारा जो सुंदरबन टेम्पल्स है आप लोग सब जानते हैं हमारे वेस्ट बंगाल में है। और इससे अभी क्या हुआ जो हमारी क्लाइमेट कंडीशन की वजह से यहाँ पे हम ये बहुत सारे मतलब इरोड हो गया है। एंड ये बेसिकली ये आर्टिकल स्टार्ट करने वाले फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक आर्टिकल जो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं रोज़ की तरह। इसमें according to the constitution of India which of the following fundamental government governance of the country. Basically हमारे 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 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग अगर देखा है तो जो fundamental our government governance of the country कौन सा है, तो यहाँ पे देखो फर्स्ट में fundamental right, fundamental duties and direct DPSP और फंडामेंटल राइट एंड एंड दोनों जो है इसमें इसको आप कमेंट सेक्शन में बताना इसमें मतलब कौन सा सही है, और आप लोगों को अगर नहीं पता है तो हम वीडियो के लास्ट में बता ही देंगे। एंड अब जो आप लोग थंबनेल पे जो आर्टिकल देखा अभी क्या हुआ है रिसेंटली हमारे मध्य प्रदेश के अंदर दो जो फाइटर प्लेन थे वो मतलब क्रैश हो गए हैं। उसमें जो सुखोई थर्टी एंड मिराज टू थाउजेंड दो आर्टिकल्स थे, दो सॉरी दो जो फाइटर जेट थे। एंड आप यहाँ देख सकते हो बेसिकली ये जो दोनों इन दो जो फाइटर प्लेन थे ये जो मतलब कि क्रैश हुए थे, तो ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा बताया गया कि ये जो मतलब जो पहला जो आर्ट जो मतलब कि ये एरोप्लेन जो क्रैश हुआ था वो मुरैना के अंदर एंड दूसरा रा-, राजस्थान के अंदर ये दोनों क्रैश हुए थे। एंड इनके बीच की दूरी सौ किलोमीटर बताई जा रही है और इनका भी मतलब कोई एग्जैक्टली नहीं बताया जा रहा कि मतलब क्या थे यहाँ पे, मतलब एक्सरसाइज चल रही थी इसके अंदर तो इसकी उसकी उस, वहीं पे ये मतलब क्रैश हुए दोनों। एंड इसके बाद हम जान लेते हैं ये मिराज ट्वेंटी जो है कि हमारे exam point of view important है, क्योंकि एग्जाम में हमें पूछ लिया जाता है कि मिराज क्या है, कहाँ से हमने इसे परचेज किया, इसकी कैपेबिलिटी क्या है। तो मिराज दो हज़ार जो है इसे हमने कारगिल वॉर में यूज किया गया था। कारगिल वॉर में यूज करने का इंटेंशन क्या था, क्योंकि ये जो है एक बिगेस्ट स्ट्रीम्स है, मतलब कि इसे लो लेवल पे भी हम इसे फ्लाइट उड़ा सकते हैं। आप लोगों ने कारगिल मूवी जो देखी हो तो उसमें हम लोगों ने दिखाई है। और कारगिल जो बनाया फ्रांस से हमने इसे परचेज किया था और इसे जो फ्रांस की एक डसॉल्ट, डसॉल्ट एक एजेंसी है जिसने इसे मैन्युफैक्चर किया था, डसॉल्ट एविएशन। और ये जो मतलब उसके द्वारा बताया गया था ये जो इस, इसकी स्पीड मतलब छः हज़ार फीट पर मिनट ये मतलब दौड़ सकता है। और हमने इसके देखो वहाँ पे कुछ हमने इस, इसके थ्रू कुछ स्ट्राइक भी की थी, जो पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी स्ट्राइक जो की हैं, तो इसे ही मतलब मिराज को यूज़ किया गया है। डसॉल्ट मिराज ये क्या है, ये फ्रांस, फ्रांस का ये मल्टी, मल्टी लोडर मतलब ये इंजन है और ये सिंगल इंजन फोर्थ जनरेशन का हमारा फाइटर जेट है जिसे मैन्युफैक्चर डसॉल्ट एविएशन के द्वारा किया गया था। और उ-, जी हमने मतलब मंगाई कब इंडिया के अंदर, ये बेसिकली फाइनल इंडिया में आए थे उन्नीस सौ छियासी के अंदर इन्हें लाया गया था। इसलिए देखो ये हम लोग जब जानते हैं कि इंडिया के अंदर जब हम लोग नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब हम लोग को आज़ादी मिली उन्नीस सौ सैंतालीस टाइम, तो हमारे पास ऐसी कोई एजेंसी नहीं थी कि इन्हें मैन्युफैक्चर कर सकें। हालांकि डीआरडीओ को बनाया गया था, लेकिन डीआरडीओ उतनी एडवांस एंड कैपेबल नहीं थी कि हम उन्हें बना सकते। लेकिन अभी देखो हमारे बहुत सारे जैसे तेजस हो गया, जो फाइटर जेट जो बनाए हैं बहुत सारे, तेजस हो गया, हॉल ने जिसे बनाया था एक लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स। तो अब तो इंडिया खुद मतलब मैन्युफैक्चर है, लेकिन पहले नहीं था। हम लोग अभी भी मतलब बहुत सारे जैसे राफेल हो गया, हम लोग परचेज करते हैं फ्रांस से, फ्रांस और रसिया से बहुत ज़्यादा परचेज करते हैं। और इसका सुखोई जो थर्टी है, इसे हम लोगों ने बेसिकली इसे जो परचेज बनाया था रस, रसिया ने इसे बनाया है जो सुखोई थर्टी को। एंड नेक्स्ट जो आर्टिकल था वो सी विंड के लेकर, जो सी विंड जो आप, आप लोग आप, आप लोगों ने ये देखा हो, ये इलेवेंथ सेंचुरी का ये टेम्पल है जो कि सुंदरवन टेम्पल है और ये वेस्ट बंगाल में पड़ता है। और जब ये मतलब यहाँ हमारी न्यूज़ में क्यों है, न्यूज़ में आने का कारण क्या है, इस यहाँ पे जो जितनी भी जो ब्रिक्स हैं, ईंटें हैं, वो समुद्री हवाओं के कारण जो सी विंड है उनके कारण क्या हुआ, ये इरोड होने लगा। इरोड होने के कारण क्या हमारे क्लाइमेट आए दिन हमारे क्लाइमेट कंडीशन, क्लाइमेट चेंज होने के कारण क्या हुआ, ये, ये सारी मतलब इरोजन बहुत तेज़ रैपिड होने लगा है। और यही मतलब आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा बताया गया है। किसके द्वारा, देखो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू इंपॉर्टेंट है कि कौन सी साइट है जो, जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो वर्क करती है, वो है आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया, जिसके द्वारा बताया गया ये जो जितने भी टेम्प जो टेम्पल की जो ईंटें हैं वो इरोड जो एयर सैलिनिटी के कारण हुई हैं। एंड नेक्स्ट जो आर्टिकल आया वो लियोपार्ड टू। आप लोग सब जानते हैं अभी हम कि इंडिया और सॉरी यूक्रेन रसिया की वॉर चल रही है, तो उस टाइम जब यूक्रेन रसिया की वॉर चल रही तो इसमें क्या हुआ कि हम सब जानते हैं कि नाटो है वो मतलब बैकग्राउंड में खेल रहा है, रसिया को मतलब कंप्लीटली हराने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब यूक्रेन ने बहुत मांग की थी कि हमें लियोपार्ड टैंक हमें दे दीजिए, और इसे मतलब यूएस और जर्मनी ने दोनों ने देने से मना कर दिया था। और दोनों मना करने के कारण कि जर्मनी ये सोच रहा था अगर इसे अपने अंटर में ले लिया, रसिया ने अगर इस, इसे अपने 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 चंगुल में ले लिया तो यहाँ पे प्रॉब्लम जर्मनी के लिए हो जाएगी, क्योंकि रसिया इसके ही थोड़ा मतलब हूबहू कॉपी करके बना देगा। और ये एक ऐसा टैंक है यहाँ पे ये, ये लियोपार्ड टैंक, ये ऐसा टैंक है दुनिया का सबसे पावरफुल टैंक माना जाता है। इसे मतलब इसकी टक्कर पे दुनिया में कोई कोई भी टैंक नहीं है, और इसीलिए जर्मनी इसे दे नहीं रहा है। लेकिन अब उससे वो वही राजी हो गया कि हाँ अब दे देंगे। लेकिन क्या है कि देखो यहाँ बात की है कि जो यूक्रेन यूक्रेन की वॉर, हम यूक्रेन रसिया की वॉर में देखते हैं तो सबसे ज़्यादा जैसे जितनी नाटो कंट्रियाँ, जितनी नाटो के लाए हैं वो सारे मदद कर रहे हैं। और इस इसी कारण क्या है कि जो रसिया है वो यहाँ पे ये सारे टैंक देने से मना कर रहा है, लेकिन ये इन्होंने दे दिए हैं। और ये जर्मनी इसलिए मना कर रहा था क्योंकि इनकी टेक्नोलॉजी वो क्या रसिया कॉपी ना कर ले, तो उसी के लिए आर्टिकल था। अब देखो जान लेते ये एम वन अब्राहम है क्या, ये यूएस यूएस का एक एडवांस बोल सकते हैं एडवांस टैंक है।
जो कि यूएस यूएस आर्मी ने 1980 में से मतलब डिलीवर किया था अपनी आर्मी को। एंड जो लियोपार्ड टैंक ये है, ये जो टैंक है जी जितने भी नाटो के अलाई कंट्रीज़ हैं उनके सबके पास है। ज, जैसे कि और ये बनाया जर्मन जर्मनी ने बनाया गया है और ये मतलब सेंड करने यूक्रेन में सेंड करने से मना करा था। और ये Leopard one of the world world leading battle tank है। मतलब हमने अभी बोला है कि ये जो है सबसे मतलब एडवांस लेवल पे है दुनिया में इस ये टैंक, और जिसे देने के लिए मना किया। एंड लाला लाज, लाजपत राय जी की अभी जयंती थी, इसमें क्या है पीएम मोदी हैं, उन्होंने श्रद्धांजलि दी है। इनके बारे में जान लेते हैं हमारे ये जो पार्ट है art and culture and history का है, क्योंकि हिस्ट्री में लाला लाजपत राय जी का बहुत सारा मतलब इसमें पॉइंट है, हमारे एग्जाम Prelims एंड मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है इनकी जो जीवनी है, क्योंकि इनकी जो अट्ठाईस जनवरी को जो बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई थी और ये हर साल की जाती है। अब इनके बारे में जान लेते हैं कि ये जो फ्रीडम फाइटर थे और इन्हें क्या लॉयन ऑफ पंजाब कहा जाता, मतलब पंजाब का शेर बोला जाता है इन्हें। और बोलने का कार्ड क्या हुआ, क्योंकि उस टाइम इन्होंने फ्रीडम फाइटर और इंडिया इन, जो इंडिया को इंडिपेंडेंस करने के लिए मतलब इनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। हमारी इंडियन जो Indian national movement non Congress non cooperation movement देखते हैं उसके अंदर भी देखते हैं इनका मतलब बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। और फिर हम मतलब जितने भी देखें यहाँ पे देखो हिंदू महासभा जो थी उसमें भी मतलब ये इन्वॉल्व थे। और इन्हें जो छुआछूत आप लोग सब जानते हैं कि हम उस टाइम छुआछूत मतलब इतनी इतनी तेज रैपिडली था कि उसके ये खड़े अगेंस्ट खड़े हुए थे। दी फॉट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी, जो छुआछूत के खिलाफ ये बहुत ज़्यादा खड़े हुए थे जिसके इंडिया के में ये कंटिन्यू कंटिन्यूसली रिमूव हो जाए। और इनका जो जन्म था वो बेसिकली पंजाब पंजाब में हुआ था, पंजाब में हुआ था। और इनकी बात बात करें इनका मतलब कंट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ रहा, अगर पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन रहा तो इन्होंने देखो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसमें भी पार्टिसिपेशन किया था। एंड इसके बाद देखो यहाँ इन्होंने नॉन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट थी उन्नीस जो 1920 में इन इसमें भी इनका है। और उसके बाद जो प्रोटेक्टेड अगेंस्ट रॉयलेट एक्ट, जो रॉयलेट एक्ट आया था उसको इन्होंने बहुत ज़्यादा मतलब अगेंस्ट में किया था। और जलियांवाला बाग जो मैस मैं जो मैसिकर मतलब जलियांवाला हत्याकांड जो हुआ था उसमें भी इनका मतलब इन बहुत ज़्यादा अगेंस्ट इनका प्रोटेस्ट किया था उसके खिलाफ। एंड अगर सो, सोशली बात किया तो हिंद, हिंदू रिलीफ मूवमेंट जो अठारह सौ सत्तावन में प्रोवाइड किया था कि हेल्प जो की थी वो बेसिकली इसमें जो preventive following the clause of the missionaries इसके अंदर किया। और यहाँ पे बात की है जो है he found the servant of people society nineteen nineteen twenty first. और इनके कुछ इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है जैसे ने इसने को फाउंडर जो पंजाब नेशनल बैंक है अठ, जो अठारह सौ चौरानवे बनी थी वो इन हमारे लाला लाजपत राय के द्वारा इसे बनाया गया था। एंड हम लोग जो पहले जो आर्टिकल डिस्कस किया था कि मतलब ये क्या है, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन कौन देश के शासन के लिए मौलिक है, तो उसमें आंसर डी है, जो डी डी पी एस पी है ये है, इसमें डी पी एस पी है वो एक मौलिक है।
ये कुछ इसके इंस्ट्रक्शन है। एंड गाइस video के रिगार्डिंग आपको जैसे कोई भी क्वेरी है, आप लोग इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेश्चन है तो हमें आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम इसमें रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और ये कुछ हमारे सोशल मीडिया अकाउंट से इन्हें आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे इसको पीडीएफ वगैरह मिल जाती है। और एग्जाम से रिलेटेड, क्योंकि हमारा एग्जाम ही पा, पास आने वाला और एग्जाम से रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में या फिर सीधा आप इंस्टाग्राम पे पहुँच सकते हो। तो thank you so much for watching this video. Video के रिगार्डिंग आपको आप without any hesitation you ask me any things. Bye bye, take care, have a great days.